नमस्कार मैं प्राश्य राठोर और आप देख रही है निक्स्ट नाइन न्यूज्ज महरास्ट में स्यासी संकट बिलकुल भी धमने का नाम नहीं ले रहा है जैसा कि आप जानते ही हैं कि शिफसेना दो गुटों में पटी हुई है एक तरफ हैं शिफसेना के प्रमुखो और पूर्व मुख्य मंतरी उधव ठाकरे का गुट और दूसरी ही तरफ हैं मौजुदा मुख्य मंतरी एकनात शिंदे 49 विधायकों के साथ बगावत कर बैठे एकनात शिंदे और आज बीजेपी के समर्थन से महराष्ट में अपनी सरकार चला रही है इसी बीज देखा चाए तो सुप्रीम कोट में 16 विधायकों की अयोग्यता की मामले पर सुनवाई भी जारी है हाल ही में 27 सितंबर की दिन सुप्रीम कोट ने जो आदेश दिया अब उस आदेश के बाद इंतजार है सभी को कि आखिरकार सिफसेना का असली मालिक कौन बनेगा आखिरकार नया मालिक कौन होगा आखिरकार चुनाव चिन को किसे आवंटित किया जाएगा दरसल हम बात कर रहे हैं यहाँ पर चुनाव आयोग के फैसले के बारे में 27 सितंबर की दिन पांच जज़िज की समभधानिक पीठ ने ये फैसला सुना दिया की चुनाव आयोग ही अब फैसला सुनाएगा की आखिरकार चुनाव चिन धनुषबान किसे आवंटित किया जाएगा शिंदे गुट को या फिर उधव गुट को लेकिन इसी बीच यहाँ पर तमाम अपडेट सामने आ रही है हमने अपनी बीती पिछली रिपोर्ट में आपको तमाम चीजों से रूबरू कराया था कि अदालत के अंदर क्या कुछ हुआ तो वहीं चुनाव आयोग क्या कुछ कहता हुआ नसर आया है आज हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट के जरीए कि अब कहीं न कहीं चुनाव आयोग सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुख करना चाहेगा यहाँ पर चुनाव चिन को लेकर और साथी साथ आगामी बीमसी चुनाव को लेकर दरसल हाल ही में एक बेहत बड़ी खबर स्तामने आ चुकी है हम आपको बता दें कि अब यहाँ पर खुलासा तो हो चुका है तारीक को लेकर कि अगली सुनवाई कब होगी दावा किया जा रहा है कि 18 अक्टूर के दिन अब सुप्रीम कोट में अगली सुनवाई हो सकती है लेकिन इसी बीच यहाँ पर चुनाव आयुक का क्या कुछ बड़ा कदम हो सकता है आगामी बीमसी चुनाव को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले आपको बता दे कि मुखे निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने बात कही थी कि रूल ओफ मैजोरिटी के आधार पर फैसला सुनाया जाएगा बहुमत के आधार पर फैसला सुनाया जाएगा बहुमत यहाँ पर शिंदिगुट के पास ज्यादा है खबरे सामने आ चुकी हैं दरसल आपको बता दें कि अब यहां पर तमाम बड़े दावे की ये जा रहे हैं चुनाव आयो किस तरीके से अब रुप कर सकता है सुप्रीम कोट की तरफ दरसल आपको बता दें कि अब विधान सभा और महानगर पालिका के चुनाव एक साथ चंदरकान पाटिल ने अपना बयान दिया है उन्होंने कह दिया है कि राज्य में चुनाव लंबे समय तक प्रलंबित रहेंगे ये बताने के लिए किसी जोतिश की जरूरत नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोट का अंतिम फैसला आने तक चुनाव नहीं करवाई जा सकते हैं य बास सभी को पता है उदर्फ ठाकरे के बयान पर भी उन्होंने बात कही उन्होंने यहां पर अपनी बात कही कि जिसके तहत यहां पर माना जा रहा है कि शायद हाल फिलहाल तो महानगर पालिका के चुनाव होने का संकेत नहीं है लेकिन मनपा के चुनाव लंबे समय तक निर्वाचन आयोग भी कोड से चुनाव करने के लिए कुछ समय अब्धी दिये जाने की मांग करेगा जिसके बाद चुनाव होंगे यानि कि उस समय तक चुनाव को इस्थगेत किया जा सकता है उधर्व ठाकरे के द्वारा जो दी गई चुनावती है वो अचित्य नहीं है दम पर चुनाव लड़ने की बात कही और उन्होंने यहाँ पर कहा कि जब दोनों दलों के बीश सब कुछ ठीट ठाक चल रहा है तो इस तरह के विश्य नहीं निकाले जाने चाहिए राजनीतिक दल को अपना विस्तार करने का अधिकार है वहीं यहाँ पर शिंदे गुट और उधव गुट के बीच इस वक्त जंग छुड़ी होई है चुनाव आयोग जल्धी सुप्रीम कोर्ट से यहाँ पर अब कहीं ना कहीं समया अभधी मांग सकता है आगामी BMC चुनाव को ध्यान में रखते हुए जैसा कि हमने बीती पिछली रिपोर्ट में आपको बताया कि अगर इस चुनाव चिन को फ्रीज किया जाता है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उधव ठाकरे और शिंदेगुट को नया चुनाव चिन दिया जा सकता है इस तरीके के तमाम दावे किये जा रहे हैं देखना दिल्चस्क होगा कि अगर चुनाव आयोग वाकई में सुप्री कोड का क्या कुछ फैसला होता है यह 18 अक्टूर के दिन ही पता चलेगा इस रिपोर्ट में इतना ही बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस